हेलो फ्रेंड्स, InfoLap में आप सभी का स्वागत है। अपने देश में जो फ्रेंड्स करंट सिचुएशन है उसमें जो है जॉब्स जो है वो कम है और युवा ज़्यादा। नौकरी को लेके हर जगह पर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या फिर sarkari naukri. हर व्यक्ति जो है एक अच्छे अवसर की तलाश में है। नौकरी के इस बढ़ते कंपटीशन के चलते कई सारी जो है recruitment agencies भी खुली हुई हैं जो आपको sarkari naukri या फिर एक अच्छी नौकरी का वादा करके पैसे लूट लेती हैं और लाखों की ठगी कर लेती हैं। ऐसी किसी फर्जी recruitment एजेंसी के थ्रू अगर आप फंस जाते हो या आपके फ्रेंड सर्कल या फैमिली में कोई फंस जाता है तो कैसे इन कंपनीज़ के खिलाफ आप शिकायत कर सकते हैं, क्या आपके लीगल अधिकार हैं और कैसे आपका पैसा रिकवर होगा, ये सब बातें आज हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Friends, आज के समय में हर व्यक्ति एक अच्छी नौकरी की तलाश में है और sarkari naukri को लेके तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। जब कभी भी जॉब ओपनिंग होती है प्राइवेट कंपनीज में या फिर एमएनसी में तो वो कई सारे recruitment agencies के थ्रू प्लेसमेंट लेती हैं अपनी कंपनी में। एंड sarkari naukri की जब कभी भी रिक्रूटमेंट होती है तो उस समय जो है एडवर्टाइजमेंट निकलता है सभी बड़े न्यूज़पेपर्स में। यहाँ पर मैं सारी recruitment एजेंसी की बात नहीं कर रहा हूँ, बट कुछ recruitment एजेंसी ऐसी हैं जो sarkari naukri के नाम पर या फिर प्राइवेट कंपनी में एक अच्छी नौकरी के नाम पर लाखों की ठगी करती हैं। इनका जो मेन एजेंडा होता है वो ये होता है कि हम आपको sarkari naukri में किसी डिपार्टमेंट में परमानेंटली प्लेस कराएंगे और आपको जो है हमें इतनी अमाउंट पे करनी है। या फिर ये किसी बड़ी प्राइवेट कंपनी का नाम लेके कहते हैं कि उस कंपनी के अंदर हम आपकी प्लेसमेंट कराएंगे और आप हमें इतनी अमाउंट पे करें। एक बार पैसा रिसीव होने के बाद जिस व्यक्ति की प्लेसमेंट होनी है उसको ये घुमाना शुरू कर देते हैं और कुछ टाइम बाद उसको रियलाइज़ होता है कि उसके साथ में ठगी हुई है एंड जो रिक्रूटमेंट कंपनी है वो फेक है और उसके साथ में जो है फ्रॉड और चीटिंग हुई है। अब फ्रेंड, सबसे बड़ी बात यह है कि आपके साथ में अगर ऐसा फ्रॉड हो जाता है या फिर आपके फैमिली या फ्रेंड सर्कल में ऐसा फ्रॉड हो जाता है तो आप अपने पैसे की रिकवरी कैसे कर सकते हैं एंड ऐसी सिचुएशन में क्या लीगल प्रोसीजर आपको फॉलो करना चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है आपने जो है एक कंप्लेन फाइल करनी है अपने नियर बाय पुलिस स्टेशन में। अपनी कंप्लेन के अंदर आपने सब कुछ मेंशन करना है, अपना नाम, पता, एड्रेस, कंपनी का नाम, पता, एड्रेस, कैसे वो कंपनी आपके संपर्क में आई, कितना पैसा उसने आपसे लिया और किस तरीके से उसने आपके साथ में फ्रॉड किया। वहाँ जो भी कंपनी के अंदर कंसर्न पर्सन है उन्हीं सभी पर्सन का नाम, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, अगर आपके पास में व्हाट्सएप चैट है तो आपने वो साथ में लगानी है। अगर आपने अकाउंट ट्रांसफ़र करा है या फिर पेटीएम करा है तो उसके भी स्क्रीनशॉट आपको अपनी कंप्लेन के साथ लगाने हैं और अपनी कंप्लेन में भी लेंथ में इन सब चीज़ों को बताना है। एक वाइट पेपर पे कंप्लेन बनाने के बाद उस पर अपने सिग्नेचर, अपना नाम, पता, एड्रेस सब कुछ मेंशन करना है। और इस कंप्लेन को आपने जो है स्पीड पोस्ट से आप भेज सकते हैं अपने नियर बाय पुलिस स्टेशन में या फिर वहां पर जाके सीधे इसको रिसीव करा सकते हैं। एक बार पुलिस स्टेशन में कंप्लेन रिसीव करने के बाद में आपकी कंप्लेन के ऊपर कार्रवाई, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाएगा और फिर इन कंपनीज को भी पकड़ा जाएगा।
और फिर एफआईआर रजिस्टर्ड होने के बाद में इनके ऊपर आगे की कार्रवाई होगी। अब एक इंपॉर्टेंट बात पे ध्यान देना, अगर आप नियर बाय पुलिस स्टेशन में जाकर अपनी कंप्लेन देते हैं और वहाँ पर आपकी कंप्लेन पे कोई एक्शन नहीं होता तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट के एसपी ऑफिस में जाके, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के ऑफिस में जाकर वहाँ पर एसपी साहब को अपनी रिटर्न कंप्लेन दे सकते हैं या फिर स्पीड पोस्ट से भी भेज सकते हैं। और आप अपनी कंप्लेन में ये भी बता सकते हैं कि आपने जो है अपने नियर बाय पुलिस स्टेशन में कंप्लेन दी है, बट उस पर जो है कोई एक्शन अब तक नहीं हुआ है। एक बार कंप्लेन पे एक्शन होने के बाद में पुलिस जो है उन कंपनी के एम्प्लॉयज़ को पकड़ेगी और फिर उनसे पैसों की रिकवरी होगी। अगर मैटर कोर्ट जाता है तो फिर कोर्ट के माध्यम से आपके पैसों की रिकवरी होगी, साथ में ऐसे फर्जी कंपनी चलाने वालों को जेल भेजा जाएगा। फ्रेंड्स, फर्जी recruitment agencies के फ्रॉड के चलते जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आज की वीडियो में आपके साथ में शेयर की। फिर भी अगर आपका कोई लीगल क्वेरी है या डाउट है तो आप मेरे को ईमेल के थ्रू या कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching InfoLap.